तो दोस्तों आज की इस वीडियो में Alfred Lord Tennyson की एक बहुत वेलनोन पोएम Ulysses का लाइन बाई लाइन हिंदी में एक्सप्रानेशन किया जाएगा और दोस्तों अगर आप इसी पोएम का एक्सप्रानेशन इंग्लिश में जानना चाहते हैं तो नीचे दियावे लिंक को क्लिक कीजिए और दोस्तों अगर आप Alfred Lord Tennyson के बादे में जानना चाहते हैं या किसी और पोएम या ट्रापिक के बादे में चाहते हैं तो यूटूब पर वो टाइटिल और अकेडमिक डॉमेंड टाइप कीजिए आपको मिल जाएगा और अगर आप इस पोएम से रिलेटर कोश्चन आंसर चाहते हैं तो theacademicdomain.com को विजिट कीजिए और दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और बिल आइगन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे नहीं वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हैं तो दोस्तों Ulysses एक dramatic monologue है और जब हम dramatic monologue की बात करते हैं तो हमको 3-4 points जो है याद करने पढ़ेंगे पहला तो यह है कि इसमें एक single speaker होता है और दोसरी बात है कि इसमें जो audience होते है चाहे लिसनर चाहे एक हो चाहे एक से ज़्यादा हो या फिर रीडर हो तो audience जो भी होते है और silent audience होते है यानि यह कुछ बोलते नहीं है मगर जब speech और speaker बोलता है तो उसकी speech से कुछ ऐसे clues आते हैं कुछ ऐसा एशारा मिलता है जिससे हमें मालूम होता है कि audience या listener क्या कर रहा है और जो important चीज यह है कि जब speaker बोलता है जो भी तो consciously या unconsciously या जानबूश कर या अनजाने में वो अपनी personality को reveal करता है और दिखाता है कि वो किस तरह का आदमी है किस तरह का मैन है तो यह dramatic monologue के कुछ characteristics थे और जब हम इस poem की बात करते हैं तो इसमें जो speaker है Ulysses है और एक Greek hero है और Trojan War के बारे में आपने सुना है योगा कि Trojan War 10 years तक चला था और City of Troy destroy हो गया था पूदा और यह Trojan War के बाद जो 10 साल तक Trojan War चला और जो Greek और Try के बीच में हुआ था तो इस जंग को जीतने के बाद Greek तक पहुंचते पहुंचते ग्रीस तक पहुंचते पहुंचते जो Uly Ulysses का Kingdom है इथाका वहां तक पहुंचते में उसे 10 साल लग गये थे 10 साल आने में 10 साल और जायती बात है वहां जाने में भी कुछ टाइम लगा होगा तो यह अच्छा खासा टाइम हो गया था तो अब Ulysses बुड़ा हो गया इसकी वाइड भी बुड़ी हो गई है तो मग जो एक एडवेंचर के लिए ट्रवेल के लिए निकलना चाता है तो यहां पर Ulysses बोलता है कि इट लिटिल प्रॉफिट्स डैट एन आइडिल किंग बाई इस स्टिल हर्थ अमंग दीज बैरन क्रैक्स मैच्ड विद एन एजड वाइफ आई मीट एंड डोल इक्वल लॉ आइडिल किंग की एक राजा एक किंग क्या करें बाई इस इस्टिल हर्थ हर्थ मिस जो भट्टी होती है चूला होता है इस्टिल मिस जो जला हुआ चूला ना हो यहां पर उसका पैलेस उसका घर अपने घर की तरफ और इस पैलेस की तरफ कि इस पैलेस में घर पे इन इन बंजर चटानों में और एक बुड़ी वाइफ के साथ मैं गया करूँ किसी को रिवाड दूँ किसी को पनिश्मेंट करूँ यानि मैं राज करूँ किस पर एक सब लोगों पर मैं राज करूँ तो यहां पर यूलिस्स कहना चाहता है कि एक कि लिए यह बहुत ही बेकार की चीज़ है यूजलिस चीज़ है कि वह पैलस में बैठा रहे बैरन के बीच में पैलस में अपने बुड़ी वाइफ के साथ रहे बैठा रहे और सब भी लोगों पर क्या करें राज करें हुकूमत करें और जो लोग उसको नहीं जानते हैं जो लोग किस में बिजी हैं और खाने में बिजी हैं और मुझे नहीं जानते हैं तो मैं एसे लोगो पर राज नहीं करना चाता ऐसे लोगों पर उकूमत नहीं करना चाता हूँ जो लोग मैं पैसा कमाने में बिजी आंचे में कौन हूं नेच्ट लाइन्स देखते हैं और दोस्ता इसमें 70 लाइन्स हैं मगर मेरी कोशिश होगी कि मैं कम से कम टाइम में और हर वर्ड को अच्छी तरह समझा सकूँ यहाँ पर बोलता है कि मैं ट्रावल से रिष्ट नहीं कर सकता हूँ यह जो जो पीने वाली चीज़ को थोड़ा नहीं नहीं रह जाती है तो उसको लीज बोलते हैं यह जिसको तलचट बोलते हैं तो यहां पर बोलता है कि I will drink life to the least मैं life को उसके अंध तक पीऊंगा इसका मतलब कि मैं life के आखरी मोमेंट तक उसको मैं enjoy करूंगा यानि मैं कुछ नकुछ जो है adventurous activities अपनी बरकरार रखूंगा life के अंध तक all times I have enjoyed greatly हमेशा मैंने greatly बहुत ही ज्यादा enjoy किया है have suffered greatly बहुत ज्यादा मैंने suffer भी किया है जेला भी बहुत ज्यादा है इसके साथ with both with those who that loved me उन लोगों के साथ जिस जिनोंने मुझे प्यार किया यानि अपने साथियों के साथ जो मेरे साथ जंगे किया करते थे and alone और अकेले अब यहां बोलता है कि मैंने समंदर की किनारे भी या लैंड पर जमीन पर और उस वक्त भी जब स्कडिंग में बहते हुए बादल ड्रिप्स में बहार लेते थे बहार कर लाते थे दा रेनी हाई डीज रेनी में बारिश करने वाले हाई डीज में तारों का सुमू तो यानि एक ऐसी तारों का गुरूप जो यह इंडिकेट करता है कि अब तुफान आएगा हवाएं बहुत तेज चलेंगी और बारिश होगी और तो फिर वेस्ट डडिम सी जो एक खामोश समंदर में एक हलचर सी मचा देते थे एक को अब मेरा एक नाम हो गया है बहुत Amen और हमेशा को देखा हैंड मैंने शेहरों को देखा है वहां के लोगव को देखा है और उनके manners को देखा है, उनके culture को देखा है, वहां के climates को देखा है, बहुत सारे शहरों के, और वहां के शहरों की meeting को भी देखा है, मैंने बहुत सारे governments को भी देखा है, मैं कोई आम आदमी नहीं हूँ, but honored of them all, मैं जहां जहां भी गया, हर जगा मुझे सम्मान मिला, हर जगा मुझे honor किया गया, and drunk delight of battle with my tears, for far on the ringing plains of windy Troy, अब यहां पर यू लिश्ति बोलता है, कि मैंने अपने साथियों के साथ, with my peers, मैंने अपने साथियों के साथ, drunk delight of battle, मैंने बैटल को, जंग को, आनंद, जंग को जो है, enjoy किया है, far on ringing plains of windy Troy, ट्राय के जंग के मैदानों में, windy में जब तूफान हुआ करता था, हवाएं बहुत तेश चलती थी, और रिंगिंग में जब तलवारों के चलने की, तलवारों से जब तलवारें टकराती थी, तो जो एक आवाद आती थी, तो वही point बोलता है कि मैंने ठ्राय के जंग के मैदानों में, जिसमें बहुत ज़्यादा तूफान हुआ करता था, वहाँ पर भी जब battle होती थी, युद्ध होता था, तो मैंने अपने साथियों को साथ उसको enjoy किया है, नेक्स्ट लाइन देखते हैं, I am a part of all that I have met, यह मैंने जो कुछ भी किया है अपनी life में, वो मेरी life का मेरी personality का एक हिस्सा हो गया है, It all experience is an arch where through gleams that untrouveled world, whose margin fades forever and forever when I move. So it all experience is an arch, arch means एक महराब, यानि बहुत बड़ा gate हम कह सकते हैं, तो यहाँ पर speaker बोलता है कि मैंने जो कुछ भी अपनी life में experience किया है, मैं उसका एक हिस्सा हो गया, वो मेरी personality का एक हिस्सा हो गया है, इसके बावजूद भी, जितने भी मेरे experiences है, जितने भी मेरे battles है, जो भी मेरे achievement है, वो सब मेरे लिए क्या है, एक gate की तरह है, एक महराब की तरह है, एक gate की तरह है, वहाँ से जब मैं वहाँ तो गेट पर खड़ा होता हूँ, यानि ओ experience, जब ओ adventure मैं कर लेता हूँ, तो फिर वहाँ से मुझे क्या लगता है, gleams that untravel world, एक मुझे untravel world चमकता हुआ दिखाई देता है, यानि मैं जितना भी experience करता हूँ, मैं जितना भी adventure करता हूँ, तो वहाँ से मुझे लगता है, कि अभी और भी बहुत सारी चीजे हैं, जो अभी करना बाकी है, तो gleams that untravel world, हो एक ऐसा world मुझे दिखाई द जिता है, जो जिसको मैंने travel नहीं किया है, जिसको लोगोंने travel नहीं किया है, whose margin fates, उसका किनारा धुदला होता चला जाता है, किनारा ये horizon हम कह सकते हैं छीति जहां पर आसमान दुर्व दिद्विश मिलते हुए दिखाई देते हैं तो फू स्का जोता है धुद्वा होता हुआ दिखाई होता चला जाता है ओर हमेशा धुद्वा होता चला जाता है जब भी मैं आगे बढ़ता हूँ इसका मतलब कि मैं कितना भी experience कर लूँ मैं कितना भी battle जंग लड़ लूँ मैं कितने भी adventure कर लूँ मगर हमेशा मुझे ऐसा लगता है कि अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जो भी करना है अभी बाकी है how dull it is to pass कितना बेमज़ा है to pass में ठहरे रहना कुछ नहीं करना inactive रहना कितना बेमज़ा है कितना dull है to make an end यह समझ लेना कि बस हमारी life क्या है खतम हो गई है बुड़ापा आ गया है to rush unfurnished अपनी चमक खोकर जंग लग जाना मैं किसी चीज़को यूज नहीं किया जाएगा तो उसमें जंग लग जाती है not to shine in use यैनि use में आकर नहीं चमकना जब किसी चीज़को चाहिए कोई tools और जो भी आग़े वेको 안सिस को यूज नहीं किया जा तो उसना कर अमें उसकी जंग लग जाता है, एसा लगता है कि साक्व लेना ही जिन्दगी है, life piled on life was too little, अगर मुझे जिन्दगी का धेर मिल जाए, मुझे कई life मिल जाए, कई जिन्दगीया मिल जाए, तो भी मेरे लिए too little, बहुत ही कम पड़ेगी, बहुत ही छोटी होगी, and one to me little remains, और जो मुझे एक life मिली है, a little remains, बहुत ही थोड़ा बची हुई है, but every hour is saved from that eternal silence, eternal silence death के लिए यूज किया गया है, बोलता है कि बगर मौत से पहले, death से पहले, हर moment को, हर घंटे को मैं enjoy करना चाहता हूँ, हर moment को मैं सही से यूज करना चाहता हूँ, कुछ नया सीखना चाहता हूँ, something more, a bringer of new things, फिर बोलता है कि something more, अभी भी बहुत सारी चीज़े हैं, जो सीखना है, a bringer of new things, बहुत सारी नई चीज़े हैं, जिन तो अभी भी सीखना है, बहुत सारी नए वर्ल्ड है, जहां पर भी travel करना है, and while it were, यह बहुती तुछ बात होगी, while में बहुत तुछ होना बहुती पेटी, याँनि बहुती घटिया चीज़ होना, while it were, यह मेरी लिए बहुती घटिया चीज़ है, for some three sons, जो मेरी लाइफ में, जो 3 साल बचे हुआ है, 3 सांस का मतलब कि 3 साल, यानि जो मेरी लाइफ में कुछ टाइम बचा हुआ है, कुछ 3-4 साल बचे हुए है, to store कि मैं इन बच्चे हुए सालों में मैं पैसा जमा करूँ और मैं चीजों को एकठा करूँ तो यह मेरी लिए क्या है बहुत ही वाइल है बहुत ही छोटी बहुत ही घटिया चीज है and this grey spirit learning in desire to follow knowledge like a sinking star and this grey spirit और मेरी जो यह grey spirit है grey का मतलब कि इसमें बहुत जादा shining नहीं होना यानि अब यूलिसिस का बुठा हो गया है अब जैसे जवान पहले था जिसमें जितना उसमें के अंदर पावर था जो इसके अंदर एक चमक थी और अब नहीं बाकी रह गई है मगर उसके बावजूद भी इस grey spirit इस बुठापे में भी yearning in desire उसके अंदर बहुती तीव एक्षा है बहुत great desire है क्या desire है to follow knowledge कि नई चीज को सीखने की नए knowledge को जानने की किस तरह से like a sinking star डूपते हुए तारे की तरह क्या है कि जब कोई star डूपता है तो आखरी moment तक उसमें चमक बाकी रहती है तो speaker यहां पर यही कहता है Ulysses यही कहता है कि मैं मलते हुए यानि मलते दम तक मैं कुछ ना कुछ नया जानना चाहता हूं कुछ ना कुछ नया सीखना चाहता हूं Beyond the utmost bound of human thought और मैं ऐसी चीज़ों को सीखना चाहता हूं जो common लोगों के विचार से उनके थौट से उनकी सोच से बहुत ही प्रे हो नेक्ट लाइन देखते हैं अब वो बोलता है कि यह मेरा बेटा है माइन होन टेली मेकर मेरा अपना टेली मेकर से मेरा अपना बेटा है To whom I leave the sceptre and the isle सेप्टर में से यहाँ राजा धिकार हम कह सकते हैं या राज को हम सीदह कह सकते हैं तो मैं इस राज को और इस आईलेंड को मैं उसके हवाले करता हूं मैं उसको लिए छोड़ता हूं उसके हवाले करता हूं वेल लवड आपमी जिसको मैंने बहुत प्यार किया जो मेरे लिए बहुत ही प्यारा है इस लेबर को इस काम को या इस राज को अच्छी तरह हैंडिल करने में वह बहुत ही एबुल है उसके अंदर काबलियत है बाइस लो पूडेंस अपनी अकलमंदी के साथ पृदेंसमिल के साथ अकलमंदी पर समझ के साथ To make mild, वो mild बना देगा, soft बना देगा, sub पे बना देगा किसको दगड पीपल रगड पीपल को सब्धो लोगों को कि एन्ट रोच आफट डिक्रीज सब्डू धेम टू यूटि टू यूश्फुल और डूड गुड एन्ट रोच डिक्रीस और धीरे धीरे उनको कंट्रोल करके उनको कंट्रोल करके जो मेरी अवाम है उनको यूसफुल और अच्छा बना देगा ताकि अपने कंट्री के लिए अपने लिए कुछ अच्छा कर सकें अपनी मा का बहुत है जानता है। बहुत साथ समझता है। डिसेंट नर्ट टू फेल इन ऑफिज़्शे आप टेंडरनेश। जो टेंडरनेश यहां पे है। उसकी मास के लिए यूझत हो सकता है। कि जो अपनी मा के भी बहुत ही ऊच्छी ताहं से ख्ियाल रख लेगा। यानि और भी जो नीडी लोग हैं, जो बहुत ज़ादा ज़रूरत-मंद लोग हैं, उनको भी अच्छी तरह से बिना फेल के यानि उनको अभी अच्छी तरह से ख्याल रख लेगा And pay meat adoration to my household gods और जो मेरे घर के जो मेरे household जो gods हैं, जो देली देलता हैं, उनको भी क्या करेगा, उनको भी adore करेगा, उनको भी worship करेगा यानि हमारी जो रीती रिवाज है, उनको भी बनाए रखेगा When I am gone, जब मैं चला जाओंगा He works his work, और अपना काम करेगा, I mine, और मैं अपना काम करूँगा Next line, there lies the boat, अब बोलता है कि यहां पर यह सामने बंदरगा है, यानि वो जाने के लिए तयार है The whistle puffs her sail, whistle means हम जानते हैं कि जहाज होता है पानी का, puffs means हवा का बहना Sail means जो पानी के जहाज में जो पहले पानी के जहाज होता था उस पर बड़े-बड़े कपड़े लगे होते थे ताकि हवा के pressure से जहाज आगे बढ़ सके तो यहां पर speaker वही बोलता है कि जहाज में लगे हुए कपड़े में क्या है, पुरी हवा भरी हुई है यानि हावा चल रही है यानि जहाज चलने को रेड़ी है There gloom the dark broad seas जो लंबे चोड़े समंदर है जो लंबे चोड़े और समंदर है काले समंदर है इसमें क्या एक चमक्सी है यानि हमें अपनी तरफ attract कर रहे हैं, अपनी तरफ खीच रहे हैं माई मारिनर्स मेरे साथ ही, मेरे मल्ला Souls that have toiled and wrought and thought with me यह ऐसे लोग हैं जिन लोगों ने मेरे साथ ट्वाइल किया है जिन लोगों ने मेरे साथ जंग्रे लड़ी हैं, बहुत ही श्ट्रगल किया है मेरे साथ बहुत कुछ झेला है और मेरे साथ ही यानि मेरी जैसी सोच रखने वाले लोग है अब यहां पर भी बोलता है कि उन्होंने हमेशा फ्रोलिक में खुशी के साथ वेलकम किया है इसका थंडर का and sunshine चाहे तूफवान हो, चाहे धूप हो, चाहे कैसे भी हालात हो, चाहे कैसे भी situation हो उनका हमेशा उन्होंने खुशी के साथ वेलकम किया है and अपोस्ट फ्री हार्ट, फ्री फारेड, फारेड्स और खुले दिल से, सामने से, हर चीज को उन्होंने मुकाबिला किया है and his toil, लेकिन बुढ़ाबे का भी अपना सम्मान होता है और अपने struggle होता है, इसका मतलब नहीं कि हम बुढ़े हो गया, सब कुछ खतम हो गया अभी भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं, नए वर्ड की कुछ कर सकते हैं death closes all, फिर बोलता है speaker कि death जो है सब चीज को close कर देती है, खतम कर देती है but something ere the end, ere means before, पहले, लेकि end से पहले, death से पहले, हमें कुछ करना चाहिए, कुछ अच्छा काम करना चाहिए some work of noble note may it be done, यानि कुछ अच्छा काम noble note means, अच्छा work means काम यानि most से पहले, death से पहले भी कुछ अच्छा काम may it be done किया जा सकता है not becoming, not unbecoming men that is true with gods तो अगर आप not and un को निकाल दें तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि becoming men ऐसे आदमी बन कर, हम ऐसे आदमी बन कर कुछ अच्छा काम करेंगे that is true with gods, जिन्होंने gods के साथ देवताओं के साथ जंगे लड़ी हैं यह माना जाता है कि जब Troy का युद्ध हो रहा था, तो जब Trojan war हो रहा था तो उसमें gods भी कभी कभी participate करते थे, कभी Greek की तरफ से, कभी Troy की तरफ से तो वही यहां पर speaker बोलता है, Ulysses बोलता है कि हम ऐसे आप भी बन कर फिर से कुछ नया पर फिर से कुछ अच्छा काम करेंगे जिन लोगों ने gods के साथ जंगे लड़ी थी next line the lights begin to twinkle from the rocks यह रोक से चटानों से lights रोशने चमकने लगी है यानि star जिल मिलाने लगे है रात हो गई है the long day winds जो दिन बहुत लंबा था अब क्या ओ गया धीरे-धीर कम होता चला जा रहा है the slow moon climbs और moon चांद धीरे-धीरे आसमान पर आता हुआ दिखाई देता है यानि रात हो गई है the deep moons round with many voices और समंदर चुकि वहीं पास में ही है तो उसकी लहरों से different तरह की आवाज आती है फिर बोलता है come my friends my friends आओ चलो it is not too late to seek a newer world नये world की खोष करना कभी भी लेट नहीं होता है कोई नया काम करना नया adventure करना कभी भी लेट नहीं होता है पुश आफ धक्का दो and sitting well in order और order में बैठ कर सही अच्छी तरह बैठ कर smite the sounding furos जो बहुत ये समंदर की उश्तिवी लहरे हैं इस पर smite करो इस पर attack करो परहार करो जहाद या boat जो पहले चलती थी तो उसको मला अपने पतवार से चलाता था तो उसी को बोलता है कि अपने पतवार से इनकी लहरें पर attack करो यानि चलो ready हो जाओ for my purpose holds to sail beyond the sunset क्योंकि मेरा उद्देश जो मेरा purpose है sunset के प्रेश चले जाना है and the baths of all the western stars until I die अब फिर बोलता है कि और वहां तक जाना है और उसके आगे जाना है जहांपर west side west दिशा में यानि पस्चिम की दिशा में stars जो है नहाते हुए दिख रहे हैं समंदर में वहां तक जाना है उससे आगे जाना है और कब तक जाना है कि दोसरे छोर पर सामने दोसरे छोर पर stars समंदर में जैसे नहा रहे हो तो तो speaker वही बात यहां पर कहता है कि जहां पर ऐसा लगता है कि stars समंदर में नहा रहे हैं Western stars, baths नहा रहे हैं जहां तक हमारी नज़र पहुँच सकती है जहां तक लोग देख सकते हैं हमें उससे भी आगे निकल दाना है उससे भी आगे जाना है और जब तक कि मैं बना जाओं याँ अपने लाइफ के एंड तक हमें कुछ न कुछ करते रहना है इसा हो सकता है जो खाड़ी है जो समंदर है हमें डुबा देगा इसा भी हो सकता है कि हम हैपी आइल्स को पहुंच जाएं है जहां पर यह माना याद आएगी इंद आइकलीज़ ऑ वहां पर हम किसे एकलीजिस से मिल नेंगे एकलीज़ एकलीज़ एकथ बाएफ को दोघरस सकता है content एक जो है ग्रीक हीरो था, whom we know, जिसे हम जानते हैं. दो, much is taken, much abides, अब यहाँ पर यूलिसिस बोलता है, कि हमारी लाइफ जो है, बहुत खतम, बहुत ज़्यादा हमारी लाइफ खतम हो गई है, यहाँ, much is taken, यहाँ हमारी लाइफ का बहुत ज़्यादा हिस्सा खतम हो गया है, much abides, अभी भी बहुत कुछ बाकि है, and though, we are not now that strength, अभी भी, and though, खाला कि अभी हमारे पास ओश्ट्रेंथ नहीं है, और पावर नहीं है, which in old days, जो पुराने दिनों में, mood, earth and heaven, जो पुराने दिनों में, जमीन और आस्मान को हिला दिया करती थी, अभी हाला कि अभी हमारे पास ओश्ट्रेंथ नहीं है, इसके बहुत भी, that which we are, we are, इसके बहुत भी, जो हम है, वो हम है, one equal temper of heroic hearts, तो हमारा जो heart है, बहुत ही heroic है, बहुत ही बहादूर है, और हम सब का nature क्या है, एक है, one equal temper, temper means nature हम कह सकते हैं, हमारा सौभाओ, equal means saman है, heroic means बहादूर hurts है, नहीं हम लोग क्या बहादूर लोग है, हमारा nature भी, एक saman है, एक जैसा है, made weak by time and fate, हमें time ने, और fate ने, यानि समय ने, हमारी किस्मत ने हमें कमजोर बना दिया, हम बुड़े हो गए है, but strong in will, लेकिन हमारी एक्छा सकती है, बहुत ही strong है, किसलिए, to strive, जो है, struggle करने के लिए, to seek, search करने के लिए, to find, पाने के लिए, and not to yield, और कभी भी ना जुकने के लिए,